Dosto Agar Aap ek Instagram यूज़र हो, इंस्टाग्राम को यूज़ करते हो तो ये video आप ही के लिए। इस video के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूँ। काफ़ी पर्सन को इंस्टाग्राम के अंदर कल से एक प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम ये है, जैसे ही वो अपने इंस्टाग्राम के अंदर एंटर करते हैं, उसके अंदर जाते हैं और वो किसी भी स्टोरी par click karte hi या फिर अपनी स्टोरी par click karte हैं तो उनका इंस्टाग्राम वहाँ से ऑटोमेटिकली back हो jata hai और वहाँ पर उनके सामने एक एरर आ जाता है, keep stopping. तो ये प्रॉब्लम काफ़ी पर्सन को आ रही है इंस्टाग्राम के अंदर, जिनके डीएम्स मुझे देखने को मिल रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भाई हमारे इंस्टाग्राम के अंदर ये क्या प्रॉब्लम आ गई है, प्लीज़ इसका कोई सॉल्यूशन बताओ। तो आज की इस video को देखने के बाद में आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाने वाली है। मैं आपको बताऊंगा कि इसका सॉल्यूशन क्या है, किस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। अगर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हो तो video को बिना स्किप किए आपको एंड तक देखना होगा। video के अंदर जो तरीके आपको बताए जाएंगे उनको आपको फॉलो करना होगा, उसके बाद में आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid SS YouTube channel. Channel पर नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ, वैसे तो ये है इंस्टाग्राम का एक ग्लिच, एक बग, जो कि आने वाले अपडेट के साथ में फिक्स होगा। सबसे पहले आपको ये समझना है कि ये जो प्रॉब्लम आपको आ रही है ये एक ग्लिच है, एक बग है इंस्टाग्राम की तरफ से। एप्लीकेशन के अंदर बग चल रहा है, प्रॉब्लम चल रही है। लेकिन यहाँ पर जो है आप इसको सॉल्व कैसे कर सकते हो, बात यहाँ पर आती है कि जब कोई ग्लिच और बग आता है उसको इंस्टाग्राम खुद फिक्स करता है, जब इंस्टाग्राम का कोई अपडेट आ जाता है। लेकिन कुछ पर्सन की जो प्रॉब्लम्स है मैंने इस तरीके से भी सॉल्व कराई, जिनके डीएम्स मुझे आए, मैंने उनको एक तरीका बताया, उस तरीके को उन्होंने फॉलो किया तो उसमें से कुछ पर्सन की तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई और कुछ की नहीं हुई। अब वो क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आपको अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर से अनइंस्टॉल करना है और उसके बाद में दोबारा से डाउनलोड करके उसमें आईडी को लॉगिन करनी है। लेकिन आप इंस्टॉल उसको तभी करेंगे अगर आपको अपनी आईडी का पासवर्ड और यूज़र नेम पता है, वरना बाद में आप ये कहोगे कि भाई हमें तो पासवर्ड ही नहीं पता, अब हम किस तरीके से लॉगिन करेंगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसी में दूसरी चीज़ और भी है, अगर आप रील्स पर video बनाते हो और आपने कुछ video को ड्राफ्ट के अंदर सेव करके रखा है, जो रील्स का ड्राफ्ट होता है, अगर आपने वहाँ पर कुछ video को सेव करके रखा है तो आप पहले उन video को अपलोड करेंगे, उसके बाद में आप अपने इंस्टाग्राम को अनइंस्टॉल करेंगे। क्योंकि इंस्टाग्राम को अनइंस्टॉल करने के बाद में जितनी भी ड्राफ्ट की video होती हैं वो वहाँ से डिलीट हो जाती हैं और वापस भी नहीं आती है। ये चीज़ भी मैंने पहले ही क्लियर कर दी, वरना आप ये कहोगे भाई हमारे तो सारे ड्राफ्ट की video ही उड़ गई। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, आईडी का पासवर्ड पता होना चाहिए तभी आपको अनइंस्टॉल करना है। अगर आपको आईडी का पासवर्ड नहीं पता है तो आप क्या करेंगे, आप इंतज़ार करेंगे, आप वेट करेंगे इसके नेक्स्ट अपडेट आने का। प्ले स्टोर पर जाकर के चेक करते रहेंगे कि भाई अपडेट आया है या फिर नहीं। अगर आपको लगता है कि अपडेट आ चुका है तो वहीं से अपडेट करेंगे, अपडेट करते ही आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। लेकिन अगर आपको उसका पासवर्ड पता है तो आप अभी अपने इंस्टाग्राम को अनइंस्टॉल कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, वापस से इंस्टॉल कर सकते हो और अपने ड्राफ्ट को पहले अपलोड कर लीजिएगा।
अगर आप रील्स पर video बनाते हो, ड्राफ्ट में कुछ वीडियो सेव हैं तो पहले उन्हें अपलोड कीजिए, उसके बाद में अनइंस्टॉल कीजिएगा। तो मैंने आपको सारी चीज़ बता दी है, इन्हीं चीज़ों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, बाकी और कोई तरीका नहीं है इसको सॉल्व करने का। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।